फाइनली पुणे को एक नहीं बल्कि दो दो रिंग रोड्स मिलने जा रहे हैं, Outer Ring Road और inner ring road. Outer ring road city limit से 50 से 60 किलोमीटर दूरी पे होगा और Inner Ring Road जो पुणे सिटी से 25 से 30 किलोमीटर की दूरी पे होगा। Outer Ring Road बनाया जाएगा एमएसआरडीसी यानी Maharashtra state road development corporation द्वारा और इनर रोड बनाया जाएगा पीएमआरडी द्वारा यानी Pune metropolitan regional development authority द्वारा। नमस्कार, मैं Kishen Milaney रियल एस्टेट से करीबन 30 साल से जुड़ा हूं। तो चलिए आज के टॉपिक पे Pune ring road, पुणे का ring road, outer ring road की बात कर रहे हैं, which is going to be 136.8 kilometres यानी करीब करीब 137 किलोमीटर होगा। इसकी रोड विड्थ 90 मीटर से लेकर 110 मीटर्स तक की होगी एंड करीबन 16,000 करोड़ के लागत से बनाया जा रहा है, 16,000 करोड़। और इसका टाइम स्पैन है 30 मंथ्स। जिस दिन से इसका काम शुरू होगा उससे 30 महीने के अंदर ये रोड तैयार हो जाएगा और फंक्शनल हो जाएगा फुली। इस ring road का जो प्लानिंग थी वो 2015 में ही स्टेट गवर्नमेंट ने अप्रूव किया था। तो क्या था कि मुंबई से जितनी भी ट्रैफिक दूसरे सिटीज़ में जा रही है, जैसे कोल्हापुर, नासिक, औरंगाबाद, अहमदनगर या हैदराबाद, इन सिटीज़ में जाने के लिए पुणे से होकर ही जाना पड़ता था, which was very very inconvenient for people of Pune, क्योंकि इससे एयर पोल्यूशन काफ़ी बढ़ता था। ग्रोथ की जो अपनी ट्रैफिक है वो ही इतनी ज़्यादा है, तो ये बाहर की ट्रैफिक भी हैंडल करनी पड़ती थी सिटी को। तो इसके चलते एमएसआरडीसी ने ये कंसेप्चुलाइज किया ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट का कि ये सारे जो ट्रैफिक है जो वैसे पुणे जाने की ज़रूरत नहीं है इनको, because they just have to cross this place, so क्यों ना हम इसको बाहर से घुमा के ले जाएं। करीबन 83 विलेजेस से होकर के गुजरेगा ये Outer Ring Road और ये 6 तालुकास को कवर करेगा। कौन से तालुकास हैं ये? खेड़, हवेली, पुरंदर, भोर, मुलशी और मावल तालुका। इनमें से ये सारे 83 विलेजेस हैं जिनमें से ये Outer Ring Road होकर के गुजरेगा। जैसा कि आप जानते हैं, पुणे को करीब करीब 9 नेशनल हाईवेज और एक एक्सप्रेसवे टच करता है। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने ऑलरेडी लैंड की एक्विजिशन शुरू की है और maximum land has already been acquired. अब क्या स्टेटस है, इसकी मेजरमेंट्स होंगी और ये एमएसआरडीसी को हैंड ओवर किया जाएगा। इसको एमएसआरडीसी फेंस से कवर कर लेगा, 1.5 मीटर ऊंची फेंस, जो जितने भी बिल्टअप एरियाज है उसको कवर करेगी। ये सारी लैंड अंदर पूल की जाएगी, पूरी एमलगेमेट करके, और इसमें जो भी स्ट्रक्चर्स हैं जो काम के नहीं है, क्योंकि इसके ऊपर से तो रास्ता ही बनाना है, तो वो सारे डिसमेंटल किए जाएंगे। फिर वहाँ पर सिक्योरिटी भी लगाई जाएगी जो ज़मीन का भी ध्यान रखेगी और जो नया कंस्ट्रक्शन चलेगा रोड का उसका भी ध्यान रखेगी। And that is how the road construction work will start happening. ये सारी ज़मीन has to be acquired before February और मार्च 2024। उसके बाद ये एमएसआरडीसी को हैंड ओवर की जाएगी और उसके बाद एमएसआरडीसी अपना कंस्ट्रक्शन का काम तीन से चार महीने में उसके बाद शुरू कर देगा। The outer ring road will be divided into two parts. On Mumbai Pune expressway Urse से लेकर पुणे सातारा रोड या पुणे बैंगलोर हाईवे पे जो शिवरे है वहाँ तक इसकी लंबाई होगी करीबन 74 kilometres and this will be known as eastern road. और उसी को सर्कुलर में घुमा के दोबारा ले जाएँगे फ्रॉम शिवरे टू उर्से, उसे कहा जाएगा वेस्टर्न रोड और इसकी डिस्टेंस होगी 65.45 किलोमीटर्स। स्टेट गवर्नमेंट ने ऑलरेडी 11,000 करोड़ का पैकेज दिया हुआ है एमएसआरडीसी को ये सारी लैंड की एक्विजिशन और काम शुरू करने के लिए। नौ पैकेजेस में ये काम किया जाएगा वहाँ पर। इस रोड पे दोनों तरफ तीन-तीन लेन्स होंगे और कुछ पोर्शन में जहाँ ओवरलैपिंग है वहाँ चार लेन्स होंगे दोनों साइड्स, और इसमें वे साइड एम्यूनिटीज बनाई जाएँगी पाँच लोकेशंस पे। There will be 14 interchanges, 8 pedestrian underpasses, 6 smaller vehicular underpasses, 13 light vehicle underpasses, 37 vehicular underpasses, 28 vehicular passes, 3 railway overbridges, 16 major bridges, 38 minor bridges, 230 culverts, 10 tunnels and 18 flyovers on the Pune Outer Ring Road. An intelligent traffic management system will also be in place. वैसे पुणे की डेवलपमेंट अप स्विंग पे है और भी कई प्रोजेक्ट्स पुणे में प्लान किए जा रहे हैं और बनाए भी जा रहे हैं। इसके ऊपर हमने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो बनाया है, five infra projects of Pune. इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर करो, अगर आप चाहें तो इसे भी देख सकते हैं। तो फिर आते हैं अपने टॉपिक पे। अब दूसरा जो ring road है, inner ring road, ये पुणे का या ये कहिए कि महाराष्ट्र का बहुत ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट है। चार फेजेस में डेवलप होगा ये inner ring road. Phase one, जो जो विलेजेस कवर करेंगे मैं वो आपको बता रहा हूँ। थेऊर फाटा, केसनंद, वाघोली, चरोली, भावड़ी, तुलापुर, आलंदी, केलगांव, चिंबली, केलगांव, केड़गांव नहीं, Kelgaon and Chimbli. Phase two, Chimbli Moi, Nighoj, Sangurde, Shelarwadi, Chandkhed, Pachne, Pimploli, Rihe, Ghotawade, Pirangut. Phase three, Pirangut से भूगांव, चांदनी चौक, अंबेगांव और कात्रज। एंड फेज फोर, अंबेगांव से कात्रज, मांगड़ेवाड़ी, वडाचीवाड़ी, होलकरवाड़ी, वड़की नाला, रामदारा एंड थेऊर फाटा। थेऊर से फिर लोनी को कनेक्ट कर लेगा। ये सारा रिंग इस तरह बिछाया जा रहा है। सो आप अंदाज लगा सकते हैं कि ये सारी जगह, ये सारी villages which are going to be converted into good towns, यहाँ पर रियल एस्टेट का काफ़ी खेल होगा और बहुत अच्छे पैमाने पे यहाँ पर रियल एस्टेट की डेवलपमेंट हो सकती है और ये सेक्टर बूस्ट हो सकता है।
Now that's not all, ये ring road will also feature various benefits. ये छः लेन्स का होगा, यानी तीन तीन लेन्स दोनों साइड और दो सर्विस लेन्स, यानी एक एक सर्विस लेन दोनों side. Apart from this, inner ring road will also feature eight flyovers, four bridges, two service lanes, seven viaducts, fourteen subway roads and thirteen tunnels. इस ring road के लिए पीएमआरडीए लैंड अक्वायर कर रही है। करीब करीब 24% land till the last reports acquire की गई थी, which included places like Wadachiwadi, Kadambagh Basti and Wagholi. ये लोकेशंस में ऑलरेडी लैंड एक्विजिशन हो चुकी है। पीएमआरडीए ने यहाँ पर टाउन प्लानिंग स्कीम्स का भी अनाउंसमेंट किया है और यहाँ करीब करीब पांच टाउन प्लानिंग स्कीम्स बनाई जाएंगी। टाउन प्लानिंग स्कीम पे हम अलग से भी एक वीडियो बना रहे हैं दोस्तों, but I must just tell you, ये टाउन प्लानिंग स्कीम ये है कि जहाँ पर एक प्लान्ड डेवलपमेंट बनाई जाती है और ये, ये इस ring road को ही कनेक्ट करेगा। इस ring road से न केवल पुणे को फ़ायदा पहुँचेगा, लेकिन इसके जो नेबरिंग टाउन्स हैं, सिटीज़ हैं, उनको भी काफ़ी इससे सहायता होगी और फ़ायदा पहुँचेगा, क्योंकि पेरिफेरल डेवलपमेंट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है आजू बाजू के सारे सराउंडिंग्स पे। करंट स्टेटस इस inner ring road का, इसकी लैंड एक्विजिशन का काम अभी चल रहा है और कुछ महीनों में ये कम्प्लीटली लैंड अक्वायर किया जाएगी इसकी, एंड ये तीन साल का इसका टाइम पीरियड है पूरा होने का। वैसे तो ये ring road काफ़ी डिले हो चुका है, अब करीब करीब 90% मेजरमेंट हो चुकी है और जैसे मैंने बताया लैंड एक्विजिशन का प्रोसेस चल रहा है और जल्द ये ring road शुरू होने जा रहा है। ये था ring road का पूरा डिटेल और इन्फॉर्मेशन और आज तक का अपडेट। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो अपने और दोस्तों के साथ, साथियों के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you very much. फिर मिलेंगे एक अगले इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ।